त्रिपुरा में आ, मामला जो है आ, congress और BJP के बीच कांटे का तो नहीं कहा जा सकता इस वक्त, लेकिन BJP इस वक्त पैंतीस पर आगे चल रही है ट्रेंड्स में। अब ये लगभग 40 पर भी थी, 40 के पार भी गई थी, लेकिन ये फिर वापस धीरे धीरे एक एक दो दो करके नीचे भी आ रहे हैं। congress और लेफ्ट का जिनका अलायंस है वो 16 सीटों पर लीड कर रही है, टिपरा मोथा 9 पर आगे चल रही है। मेघालय की परिस्थिति जो है वो अब काफी हद तक आप कह सकते हैं कि एनपीपी, BJP, यूडीपी जो पुराना कॉम्बिनेशन था उसके साथ बढ़ती हुई आगे नजर आ रही है। पवन के पास चलते हैं। पवन इस वक्त त्रिपुरा में है, मेघालय को भी उन्होंने कवर किया इन इलेक्शंस के लिए, तो दोनों राज्यों पर वो कमेंट कर सकते हैं। क्या कहेंगे पवन, अभी दोनों स्टेट्स के लिए अभी पिक्चर बाकी है?
देखिए, पिक्चर अभी अभी जो मेघालय की अगर शुरुआत में बात करूं तो मेघालय में टीएमसी 14 पर है और एनपीपी 17 पर है। तो एनपीपी ने पिछली बार 20 लिए थे, एनपीपी के सिर्फ दो घट रहे हैं। BJP ने यहां आठ बढ़ाए हैं, BJP 10 पर खड़ी है। तो कुल मिलाकर यूडीपी, एनपीपी और BJP इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। वही संभावना एक बार फिर हो सकती है, क्योंकि कॉमन परसेप्शन में एनपीपी और BJP जो लोगों की जनता जनता के सामने जो योजनाएं रखी गई, जो बेनिफिशियल गिनाए गए, उसमें लोगों को लगा कि मानो एनपीपी और BJP साथ हैं। क्योंकि हम इंटीरियर्स में गए, भाषा का एक बैरियर होता है, बहुत खुल के बात नहीं होती। लेकिन बिना कैमरे जब हमने पूछा तो अब की बार BJP का क्या हाल चाल है, तो उन्होंने कहा एनपीपी साथ है, साथ ही तो है वो। यानी वो महिला जो वहां पर एक दुकान चलाती, उसे ये नहीं पता था कि BJP और एनपीपी अलग लड़ रही हैं। तो इस तरह के संकेत हमें मिले कि एक कॉमन परसेप्शन में ये था कि एनपीपी और BJP सरकार के साथ
जी
हैं और वो साथ लड़ रहे हैं, तो उसका नतीजा कुछ यहां दिख रहा है। जहां तक त्रिपुरा की बात की जाए तो त्रिपुरा में अभी फिलहाल BJP 35 पर आगे है। त्रिपुरा मोथा जिसकी हम बात कर रहे हैं, राज परिवार के प्रद्युत देव बर्मन, वो अब घटकर काफी कम हो गए हैं, बार्गेनिंग सिचुएशन में नहीं लग रहे हैं। और जहां तक लेफ्ट और टीएमसी के साथ आने की बात थी, तो हमने यहां ग्राउंड पर महसूस किया था कि ये अननेचुरल अलायंस था। लोग कह रहे थे कि जो 25 साल तक congress ने लेफ्ट का विरोध किया वो एक साथ आ गए। ऐसे में ये विरोध सिर्फ राजनीतिक विरोध नहीं था, क्योंकि यहां राजनीतिक हिंसा भी होती है, तो इसमें वो द्वेष शामिल है। ऐसे में वोट ट्रांसफर हो पाए वैसा संभव नहीं लगता, वैसे ही रुझान दिख रहे हैं और BJP त्रिपुरा में एक बार फिर वापस आ सकती है।
पवन देखिए, अभी तो अभी तक की परिस्थिति में BJP को किसी के समर्थन की जरूरत पड़ेगी ऐसा नहीं लग रहा।
इस तरह की बात हमने महसूस की है रुझानों पर।
जो उनकी प्री पोल अलायंस है आईपीएफटी के साथ, उसके साथ मिलकर उनकी सरकार कंफर्टेबली बनती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन फर्ज करें जरूरत पड़ती है आपकी, क्योंकि प्रद्युत देवबर्मन के साथ काफी लंबी बातचीत हुई थी, कोई इशारा उन्होंने दिया हो कि वो आ, किसके साथ जाना पसंद करेंगे अगर ऐसे हालात बने तो?
देखिए, ऑन कैमरा उन्होंने कुछ नहीं कहा था, लेकिन ऑफ कैमरा जब हमने बात की तो उन्होंने कहा कि हमारी तो एक ही बात है। वो एक बड़ा शायराना अंदाज में कहते हैं जब वो मंच पर होते हैं और वैसे भी कि मैं तो राज परिवार में पैदा हुआ हूं, मेरे को कुछ नहीं चाहिए, लेकिन जब अगर बांग्लादेश में स्थिति बिगड़ेगी फिर और फिर अगर पलायन होगा तो हमारे स्थानीय शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए एक एरिया होना चाहिए और जो मेरी मांग के साथ मैं उसकी मांग के साथ, वरना उसके अलावा कोई डील नहीं। जहां तक एक ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की बात है तो एक छोटे से राज्य में एक छोटी सी पॉपुलेशन में एक और इलाका होना वो एक बड़ा बोन ऑफ कंटेंशन जिसे कहा जाए कि विवाद का मूल मंत्र है। तो तिपरा मोथा चुनाव से पहले ना बाद में वो अपना अस्तित्व तलाश रहे हैं ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की मांग के साथ।
तो मेघालय, नागालैंड और त्रिपुरा, इन तीनों ही राज्यों में नागालैंड की अगर बात की जाए तो जहां पर BJP अपने सहयोगियों के साथ 50 पे दिखाई दे रही थी, बस एक सीट पे रुझान जो है उनका कम हो गया है, ये अब उनचास दिखाई दे रहा है, लेकिन इससे बहुत ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता। ये टैली ये बताती है कि नागालैंड में तो क्लियर कट BJP की सरकार आ रही है अपने सहयोगियों के साथ। आ, रही बात त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा में भी BJP अपने सहयोगियों के साथ 35 सीट पर आगे दिखाई दे रही है, यहां पर भी उनकी सरकार बन रही है, इसमें भी कोई दो राय नहीं। आ, बाकी और दलों का यहाँ पे हश्र क्या होता है, उनकी कितनी ताकत रहती है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।